यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि PART-1 के अंदर एनसीईआरटी के हमने फर्स्ट 8 टॉपिक्स को कवर किया था, real numbers, polynomials, pair of linear equation in two variables, quadratic equation, AP, coordinate geometry, triangles and circles को। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक्स की, कंस्ट्रक्शन से लेके प्रोबेबिलिटी तक। तो चलिए बच्चों इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, क्योंकि यहाँ पर होगी सिर्फ और सिर्फ मुद्दे की बात। सबसे पहले बात करेंगे कंस्ट्रक्शन के फर्स्ट क्वेश्चन की, जो कि पूछा गया था 2020 में। क्वेश्चन कहता है draw a line segment A B of length 7 centimetre, taking A as centre, draw a circle of radius 3 centimetre and taking B as centre, draw another circle of radius 2 centimetre, construct tangents to each circle from the centre of the other circle. तो बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले यहाँ पर मैं आपको रफली बता देता हूँ करना क्या है। 7 सेंटीमीटर का आपको डिस्टेंस लेना है, ओके, और 3 सेंटीमीटर का रेडियस लेकर यहाँ पर एक सर्कल आपको ड्रॉ करना है। इसी तरीके से यहाँ पर आपको 2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेकर एक सर्कल ड्रॉ करना है, ओके। अब आपको टेंजेंट ड्रॉ करनी है, ओके, इस तरीके से कि एक दूसरे के सेंटर से पास होती हों। मेरी बात आ रही समझ में? इस तरीके से। और ये काम आप कैसे करोगे वही हमें यहाँ पर देखना है, ठीक है। क्या-क्या आपके स्टेप्स होंगे वो सारी बातें, ये टेंजेंट आपको ड्रॉ करनी है, ओके। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से आप इसको सॉल्व करोगे। तो यहाँ पर क्वेश्चन में फर्स्ट लाइन में बोला है draw a line segment A B of length 7 centimetre. आपको एक लाइन सेगमेंट लेना है 7 सेंटीमीटर का। तो चलिए यहाँ पर हम ड्रॉ कर लेते हैं, ओके। 7 सेंटीमीटर का आपको डिस्टेंस लेना है, तो ये आपका 7 सेंटीमीटर का डिस्टेंस मैंने ले लिया, ओके। और इस लाइन सेगमेंट का नाम है ए बी, ओके। यहाँ पर आप नेमिंग कर देंगे ए बी, ओके। इसके बाद बोला गया है taking A as centre draw a circle of radius 3 centimetre. अब देखिए ए को सेंटर मानकर 3 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेना है। यहाँ पर मैंने 3 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लिया कंपास में, ओके। अब यहाँ पर आपको एक सर्कल ड्रॉ करना है, तो चलिए इस सर्कल को हम कंप्लीट कर लेते हैं, ओके। ये आपका सर्कल कंप्लीट हो गया। अब बच्चों करना क्या है, बी को सेंटर मानकर 2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेकर आपको एक सर्कल ड्रॉ करना है। तो चलिए हम यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं, ओके। इस तरीके से आपका 2 सेंटीमीटर का रेडियस का एक सेंटर ड्रॉ हो गया और यहाँ पर 3 सेंटीमीटर का, ठीक है बच्चों। इसके बाद बोला गया है construct tangents to each circle from the centre of the other circle. अब इस बात का मतलब ये है कि दोनों ही सर्कल पर आपको टेंजेंट्स ड्रॉ करनी है, लेकिन किस तरीके से? जब आप छोटे वाले पर टेंजेंट ड्रॉ करोगे तो वो टेंजेंट आपकी कहाँ से आएगी, बड़े वाले सर्कल के सेंटर से, ओके। यहां से आपको ड्रॉ करनी है। मेरी बात आ रही है समझ में?
इस तरीके से। मैं यहाँ पर आपको रफली ड्रॉ करके बता रहा हूँ। ओके, अभी मैं बताऊंगा आपको किस तरीके से ड्रॉ करना है, ठीक है। इन दी सेम मैनर जो बड़ा वाला सर्कल है इसकी जो टेंजेंट होगी वो कहाँ से आएगी, छोटे वाले सर्कल के सेंटर से। मेरी बात आ रही समझ में? इस तरीके से, ठीक है, यहां से निकल के आएगी और ये बन जाएगी इसकी टेंजेंट, ठीक है, इस तरीके से। तो चलिए अब देखते हैं किस तरीके से आप इसको ड्रॉ करोगे। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना। टेंजेंट्स को ड्रॉ करने के लिए जो सबसे पहला स्टेप होगा उसके लिए आप क्या करोगे, आपको एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है ए बी का, और उसके लिए आप जानते हो जो टोटल डिस्टेंस है ए बी का, ठीक है, उससे हाफ से थोड़ा सा ज्यादा लेकर यहां पर आर्क आपको ड्रॉ करनी है, ठीक है, जिससे आपका एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ हो जाएगा। तो चलिए यहां पर हम आर्क को ड्रॉ कर लेते हैं। ओके, तो यहां पर आपका पहला आर्क ड्रॉ हो चुका है। नीचे भी आपको एक आर्क लगाना है, ठीक है, तो चलिए नीचे लगा लेते हैं। तो इसी तरीके से आपका दूसरा आर्क भी कंप्लीट हो गया। अब आपको यहां से लेना है, ठीक है, यहां से आपको आर्क ड्रॉ करना है, ठीक है, वो बाइसेक्ट करेंगी और आपको यहां पर एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर मिल जाएगा। तो बच्चों यहाँ पर भी मैंने 4 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लिया है, ठीक है, जिस तरीके से हमने यहाँ पर आर्क ड्रॉ करी है 4 सेंटीमीटर की, उसी तरीके से आप इस पॉइंट से भी ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम आर्क ड्रॉ कर लेते हैं। इसी तरीके से आप नीचे भी ड्रॉ कर लेंगे, ओके। तो यहाँ पर आपकी सभी आर्क कंप्लीट हो चुकी हैं। अब इन इंटरसेक्शन पॉइंट्स को आपको कनेक्ट करना है, ओके, एक लाइन ड्रॉ करने के लिए, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करने के लिए। अब आपको इन दोनों पॉइंट्स को कनेक्ट कर देना है, ओके। तो चलिए मैं यहाँ पर इन दोनों को कनेक्ट कर देता हूँ। अब बच्चों देखिए ए बी का मिड पॉइंट आपको मिल गया, ठीक है, दिस इज परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, तो इसको मैंने नाम दे दिया ओ, ठीक है। अब इस ओ पॉइंट को सेंटर मानकर आपको एक सर्कल ड्रॉ करना है, किस तरीके से, चलिए देखते हैं। अब बच्चों करना क्या है आपको, कंपास का मिड पॉइंट आपका सेंटर पर होगा, ठीक है, और जो पेंसिल है वो आपका ए पॉइंट पर होगा। अब यहां से आपको सर्कल ड्रॉ करना है, तो चलिए हम सर्कल को ड्रॉ कर लेते हैं, ओके, इस तरीके से ये आपका सर्कल कंप्लीट हो गया। अब बच्चों यहाँ पर आप देख सकते हो इस सर्कल को ड्रॉ करने के बाद छोटे सर्कल पर यहाँ पर आपका कॉन्टैक्ट पॉइंट बनता है, यहाँ पर एक, यहाँ पर एक, यहाँ पर बनता है और एक यहाँ पर बनता है, ठीक है। लेट्स से इस पॉइंट को मैंने नाम दे दिया आर, ओके, इसको मैंने नाम दे दिया एस, और यहाँ पर मैंने नाम दे दिया क्यू, और इसको मैंने दे दिया टी, ठीक है। अब बच्चों लास्ट स्टेप आपके पास है, करना क्या है, ए से आर को ज्वाइन करना है, क्यू से एस को ज्वाइन करना है, ओके, और बी से आपको टी को ज्वाइन करना है, इस तरीके से। देखिए क्योंकि आपको सेंटर से टेंजेंट ड्रॉ करना था तो यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट पॉइंट चाहिए था, तो वो हमें इस बड़े सर्कल की वजह से मिल गया, ठीक है, दोनों सर्कल पर। तो इस तरीके से यहाँ पर आप टेंजेंट को ड्रॉ कर देंगे, ओके। बच्चों आपको ये टेंजेंट ड्रॉ करना है स्केल से, ठीक है, मैं हाथ से करके बता रहा हूँ आपको। तो यहाँ पर भी आप इस तरीके से टेंजेंट को ड्रॉ कर देंगे, ठीक है, यहाँ पर भी, ठीक है। तो इस तरीके से आपका सॉल्यूशन तैयार हो गया, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Construct an equilateral triangle ABC with each side 5 centimetre, then construct another triangle whose sides are two by three times the corresponding sides of triangle ABC. बच्चों फर्स्ट लाइन में लिखा हुआ है construct an equilateral triangle ABC with each side 5 centimetre. तो यहाँ पर सबसे पहले हम एक बेस ड्रॉ कर लेंगे 5 सेंटीमीटर का, ओके। लेट्स से मैं यहाँ पर 5 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लेता हूँ, okay. So this is your 5 centimetre distance, okay. अब बच्चों मान लीजिए ये आपका बी पॉइंट है और ये आपका सी पॉइंट है, okay. So this is your B C line segment of 5 centimetre. अब बच्चों मेरी बात को ध्यान से समझना, यहाँ पर हमें कंस्ट्रक्ट करना है equilateral triangle of side 5 centimetre, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या काम करेंगे, यहाँ पर 5 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लेंगे कंपास में और यहाँ पर हमको आर्क लगाना है। कहाँ पर? यहाँ पर, ठीक है। एक आर्क हम यहाँ पर ड्रॉ कर लेते हैं, ओके। इसी तरीके से आप यहाँ पर भी बी पॉइंट से, ओके, मैं इसको लॉक कर देता हूँ because, uh, distance is same. तो चलिए यहाँ पर हम ले लेते हैं, ओके। तो यहाँ पर हम आर्क लगा लेते हैं, ठीक है, इस तरीके से। अब देखिए दोनों आर्क का जो इंटरसेक्शन पॉइंट है उसको आपको ज्वाइन करना है बी से और सी से। मैं इसको मार्क कर देता हूँ ए पॉइंट, ठीक है। अब क्या करोगे बच्चों, अब यहाँ पर आपको लाइन ड्रॉ करना है, ठीक है। तो चलिए अब ए और सी पॉइंट को ज्वाइन कर देते हैं। इसको ज्वाइन करने के बाद आपको ए और बी भी ज्वाइन करना है, ओके। ए और बी को भी ज्वाइन कर देते हैं। तो यहाँ पर ज्वाइन करने के बाद ये भी आपका 5 सेंटीमीटर का है, ये भी आपका 5 सेंटीमीटर का है और ये डिस्टेंस भी आपका 5 सेंटीमीटर का है। So this is your ABC equilateral triangle. तो बच्चों इसके बाद बोला गया है then construct another triangle whose sides are two by third times the corresponding sides of triangle ABC. यानी कि अभी जो आपको ट्रायंगल दिखाई दे रहा है एबीसी, आपको एक और ट्रायंगल ड्रॉ करना है, लेकिन इस तरीके से कि उसकी साइड्स, उस ट्रायंगल की साइड्स इस ट्रायंगल के टू बाई थर्ड टाइम्स होनी चाहिए। तो बच्चों इसके बाद बोला गया है then construct another triangle whose sides are two by third times the corresponding sides of triangle ABC. इसका मतलब है आपको एक और ट्रायंगल ड्रॉ करना है और उस ट्रायंगल की साइड कैसी होनी चाहिए, two by third times of this triangle ABC. मेरी बात आगे समझ में? तो देखिए ट्रायंगल को ड्रॉ करने के लिए जो आपका पहला स्टेप होगा वो ये होगा कि यहाँ पर आपको एक एक्यूट एंगल ड्रॉ करना है, ठीक है।
तो कोई भी आप एक्यूट एंगल लेकर यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं, कोई भी ले सकते हैं। अब बच्चों मेरी बात को ध्यान से समझना, क्वेश्चन के अंदर आपको गिवन है two by third times, okay. जो नीचे वाला पार्ट है आपका डिनोमिनेटर, इस पर आपको ध्यान देना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको तीन इक्वल पार्ट करने हैं, पूरी लाइन के नहीं करने हैं। लेट से मैं यहाँ पर तीन इक्वल पार्ट ले लेता हूँ और इनके नाम देता हूँ, इसको बोल देता हूँ बी वन, इसको बी टू और इसको बी थ्री, ठीक है। इस पूरी लाइन का मैंने नाम दे दिया बी एक्स, ठीक है। अब बच्चों स्केल को हटा देता हूँ, इसका कोई काम नहीं है। अब बच्चों करना क्या है आपको, ये जो लास्ट वाला पॉइंट है आपका बी थ्री, ठीक है, इससे आपको ज्वाइन कर देना है डी पॉइंट को, ठीक है। इसको मैंने ज्वाइन कर दिया। अब यहाँ पर आपको एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करनी है, ठीक है। पैरेलल लाइन आपको ड्रॉ करनी है जो यहाँ पर आकर मीट करेगी कहीं, ओके। बच्चों नेक्स्ट स्टेप आपका होगा, आपको बी थ्री पॉइंट पर यहाँ पर कंपास रखकर बी थ्री पॉइंट पर एक छोटा सा आर्क ड्रॉ करना है, ठीक है। लेट से मैं यहाँ पर आर्क ड्रॉ कर लेता हूँ, ओके, इस तरीके से इस आर्क को हम कंप्लीट कर लेते हैं कुछ इस तरीके से, ओके। बच्चों नेक्स्ट स्टेप में भी आपको बी टू पॉइंट पर रखकर, ठीक है, सेम डिस्टेंस का आर्क आपको ड्रॉ करना है। लेट से मैं यहाँ पर उसको ड्रॉ कर देता हूँ कुछ इस तरीके से, ओके। अब आपको करना क्या है, इतना डिस्टेंस आपको कंपास में लेना है यहाँ से यहाँ तक, ओके। मैं यहाँ पर शो कर देता हूँ, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है, ठीक है, इतना मार्क करना है कंपास में, ओके। उसके बाद आपको वही आर्क यहाँ पर मार्क कर देनी है। लेट से कहीं यहाँ पर वो डिस्टेंस मार्क होगा, ठीक है। तो आपका जो डिस्टेंस होगा, लाइन होगी पैरेलल लाइन, ओके, वो कुछ इस तरीके से निकल के आ जाएगी, ठीक है। मेरी बात आ रही समझ में? ये जो पॉइंट होगा, इंटरसेक्शन पॉइंट होगा, वही आपका पैरेलल लाइन होगा, ठीक है। इस पॉइंट को मैंने नाम दे दिया सी डैश, ओके। तो B three C is parallel to B two C dash. अब बच्चों सेम तरीके से आपको यहाँ पर भी एक आर्क लेना है, जिस तरीके से आपने यहाँ पर लिया था उसी तरीके से, ओके। इस आर्क को लेने के बाद आपको एक और आर्क ड्रॉ करना है। लेट से आपने यहाँ पर ये आर्क ड्रॉ कर दिया, ओके। इसके बाद इस आर्क का डिस्टेंस लेने के बाद, ठीक है, ये वाला आर्क जो है इसका डिस्टेंस लेने के बाद लेट से मैंने यहाँ पर कहीं कट कर दिया, ओके। अब बच्चों इस लाइन को इस तरीके से आपको ड्रॉ कर देना है, ठीक है। It should be parallel with A C, okay. इस तरीके से ड्रॉ करना है कि ए सी के पैरेलल आना चाहिए। अब बच्चों ये जो नया ट्रायंगल आपका आया है, लेट से इसको मैंने नाम दे दिया डी पॉइंट और ये आपका हो गया ई पॉइंट, ठीक है। इसी बात को हम यहाँ पर लिख सकते हैं B D upon B C is equal to क्या लिखेंगे, E D upon A C okay is equal to क्या लिखेंगे, B E upon B A या फिर A B is equal to two by third, ठीक है। और यही आपसे पूछा था and this is the answer for this problem. यही वो आपका ट्रायंगल है जो आपसे पूछा था, टू बाई थर्ड होना चाहिए, यही आपका ट्रायंगल है और इसी तरीके से आपको ये फाइंड करना है। बच्चों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज और ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज की। तो बच्चों क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन कहता है cos 80 degree upon sine 10 degree plus cos 59 degree into cosec 31 degree is equal to आपको बताना है। ये क्वेश्चन पूछा गया था 2020 में 1 मार्क के लिए। ओके, आप यहाँ पर इस क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करोगे जल्दी से बताइए। आप यूज करोगे ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज, कौन सी यूज करोगे जल्दी से बताइए। तो आप लिख सकते हैं sine theta is equal to, sine theta is equal to cos pi by two minus theta, this will give you cos theta, ठीक है। तो जहाँ भी आपको एंगल गिवन होगा तो आप इस तरीके से उसको लिख सकते हैं जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है। ओके, और आप साइन थीटा को भी लिख सकते हैं one upon cosec theta, one upon cosec theta, ठीक है। अब बात आती है इन दोनों को आप किस तरीके से यहाँ पर यूज करोगे, तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। आप कॉस 80 डिग्री को एज इट इज यहाँ पर लिख देंगे कॉस 80 डिग्री, ओके, अपॉन में साइन 10 डिग्री को आप किस तरीके से लिखोगे, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, जल्दी से बताइए। आप लिखोगे इसको sine 90 minus 80 degree, okay, plus क्या लिखेंगे जल्दी से बताइए, cos 59 degree, cos 59 degree, okay, into 1 upon cosec को आप लिख सकते हैं 1 upon sine, okay, 90 minus 59 degree, okay. ये आपके एंगल्स हैं तो आप इनको लिखोगे डिग्री में, ठीक है। फर्दर आप यहाँ पर इन दोनों को सॉल्व कर सकते हैं किस तरीके से, कॉस 80 डिग्री, ओके, अपॉन, तो बच्चों ये बन जाएगा आपका कॉस 80 डिग्री, ठीक है, plus in the same manner cos 59 degree, तो ये बन जाएगा आपका, जल्दी से बताइए मुझे, ये आपका बनेगा 1 अपॉन कॉस 59 डिग्री, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ओके, तो ये बचेगा आपका वन प्लस वन। तो बच्चों दैट मीन्स आपका आंसर आ गया two and this is the answer for this problem. अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है sine square theta plus one upon one plus tan square theta is equal to आपको बताना है। ये क्वेश्चन भी आपका पूछा गया था 2020 में वन मार्क के लिए। ओके, अब देखिए यहाँ पर आप कौन सी आइडेंटिटी यूज करेंगे, ये वाली आप यूज करने वाले हैं। ओके, किस तरीके से, देखिए one plus tan square theta is equal to होता है सेक्स स्क्वायर थीटा। ओके, तो यहाँ पर ये जो टर्म है one plus tan square theta, इसकी जगह आप रखेंगे सेक्स स्क्वायर थीटा, तो आपका ये टर्म बन जाएगा। जल्दी से यहाँ पर सॉल्व कर लीजिए, sine square theta plus one upon this will become sec square theta. तो बच्चों यहाँ पर देखकर बताइए ये जो टर्म है one upon sec square theta ये क्या बन जाएगा। आप जानते हैं cos theta is equal to one upon sec theta. Okay, तो देखिए ये आपका टर्म बन जाएगा sine square theta plus cos square theta. Okay, और आपको मालूम होना चाहिए this will give you one. Okay, ये आपका होता है वन के बराबर, sine square theta plus cos square theta is equal to always one. तो आप यहाँ पर लिख देंगे one and this is the answer for this problem. Next question है one plus tan square theta into one minus sine theta into one plus sine theta is equal to आपको बताना है। ये क्वेश्चन पूछा गया था 2019 में। ओके, तो यहाँ पर भी आपको ये आइडेंटिटीज यूज करनी है। किस तरीके से यूज करोगे जल्दी से बताइए। आप यहाँ पर one plus tan square theta की जगह आप लिख दोगे सेक्स स्क्वायर थीटा। ओके, और यहाँ पर ये जो टर्म है दोनों है, ये क्या लिखा हुआ है जल्दी से बताइए मुझे। बच्चों आपको मालूम है कि a square minus b square is nothing but a plus b and a minus b. ठीक है, इसी बात को इस तरीके से लिखा हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर इसको आप सॉल्व कर लेंगे। ओके, ये आपका बन जाएगा sec square theta, okay, into and this whole term will become like this. ठीक है, that means one square minus sine square theta. Okay, this simply gives you sec square theta into 1 minus sin square theta. Okay, अब बच्चों यहाँ पर ध्यान देना, आपको मालूम है sin square theta plus cos square theta is equal to 1, तो आप cos square theta को क्या लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं 1 माइनस sin square theta. अब यहाँ पर भी 1 माइनस sin square theta को आप लिख देंगे cos square theta. Okay, और sec square theta को आप क्या लिख सकते हैं जल्दी से बताइए मुझे, 1 upon कॉस स्क्वायर थीटा, और इस टर्म को आप लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा। तो यहाँ पर कॉस स्क्वायर थीटा से कॉस स्क्वायर थीटा आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको आंसर मिल जाएगा 1, and this is the answer for this problem. बच्चों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। What is the value of cos square 67 degree minus sine square 23 degree? तो इसका वैल्यू आपको बताना है। तो यहाँ पर आप कौन सा ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी यूज करेंगे? आप यूज करेंगे cos square B minus sine square A. Okay, अगर इसको एक्सपेंड करते हैं तो आपको मिलता है cos A plus B into cos A minus B. तो इसी को आपको यहाँ पर सॉल्व करना है, ठीक है। तो इसको किस तरीके से लिखोगे आप? यहाँ पर लिखोगे, जल्दी से बताइए कैसे लिखोगे। आप यहाँ पर लिखोगे cos 67 plus 23, okay, 67 degree plus 23 degree into cos 67 degree minus 23 degree, okay. तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा cos 90 degree, okay, this will become 90, uh, into, okay, this is into, and this will give you cos 45, okay, cos 45 degree. तो देखिए cos 90 का जो वैल्यू होता है वो होता है 0। मेरी बात आ रही समझ में? Cos 90 डिग्री का वैल्यू होता है 0, ठीक है। तो that means यहाँ पर कोई भी वैल्यू हो तो आंसर आपका 0 ही आने वाला है, ठीक है। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, cos 45 का वैल्यू होता है 1 अपॉन अंडर रूट टू, ठीक है, 1 अपॉन अंडर रूट टू। तो डेफिनेटली इसका जो आंसर होगा वो आपका 0 होगा, okay, and this is the answer for this problem. बच्चों अगला क्वेश्चन है evaluate sine square 60 degree plus 2 into tan 45 degree minus cos square 30 degree, okay, इसका वैल्यू आपको बताना है। ये क्वेश्चन पूछा गया था 2019 में, ओके। तो इसको सॉल्व करने के लिए यहाँ पर देखिए आपको डायरेक्ट वैल्यूज पुट करनी है। साइन 60 का वैल्यू आपको मालूम होना चाहिए, tan 45 डिग्री का वैल्यू मालूम होना चाहिए और cos 30 डिग्री का वैल्यू आपको मालूम होना चाहिए, ओके। तो देखिए वैल्यूज मैंने यहाँ पर लिखी हुई है। साइन 60 डिग्री का वैल्यू होता है under root three upon two, tan forty five degree का 1 और cos 30 का value under root three upon two. तो चलिए डायरेक्ट वैल्यूज यहाँ पर पुट कर देते हैं। तो आपको क्या मिलेगा बच्चों, जल्दी से बताइए। आपको मिलेगा Under root three upon two का होल स्क्वायर, ओके, यहाँ पर देखिए होल स्क्वायर है, okay, plus two into tan forty five degree का value one, two into one minus cos square, square है, ओके, यहाँ पर आपका सिंपल स्क्वायर है, यहाँ पर आपका स्क्वायर है, ओके। अब यहाँ पर देखिए कॉस थर्टी का वैल्यू आपको गिवन है under root three upon two, लेकिन यहाँ पर कॉस स्क्वायर है, तो दैट मीन्स इस वैल्यू का आप स्क्वायर कर देंगे under root three upon two का होल स्क्वायर, ओके। अब देखिए ये वैल्यू और ये वैल्यू आपकी सेम है, ये प्लस की वैल्यू है और ये माइनस की वैल्यू है, तो ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, इसको आपको ओपन करने की ज़रूरत नहीं है, ओके। दैट मीन्स आपका आंसर आ गया two, and this is the answer for this problem. अब बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्री के लास्ट क्वेश्चन की। आपको प्रूव करना है tan theta upon one minus cot theta plus cot theta upon one minus tan theta is equal to one plus sec theta into cosec theta. इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए लेफ्ट हैंड साइड को आप लेकर चलेंगे, ओके, और राइट हैंड साइड के बराबर प्रूव कर देंगे, ठीक है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, टेन थीटा और कॉट थीटा का वैल्यू आपको मालूम होना चाहिए। टेन थीटा होता है आपका sine theta upon cos theta, okay, और कॉट थीटा इसका जस्ट अपोजिट होता है, रिवर्स होता है, cos theta upon sine theta, ठीक है। इन्हीं दोनों को आपको यहाँ पर रखना है। चलिए हम यहाँ पर इसको एक्सपेंड कर लेते हैं, ओके। किस तरीके से सॉल्व करोगे, sine theta upon cos theta upon one minus, जल्दी से सॉल्व कीजिए, cos theta upon sine theta, okay, plus यहाँ पर लिखेंगे cos theta upon sine theta upon one minus sine theta upon cos theta, okay. तो बच्चों इससे जो अगला स्टेप है वो आपको करना है, ओके। कॉस थीटा आपका नीचे आ जाएगा, साइन थीटा ऊपर चला जाएगा, यहाँ पर भी साइन थीटा नीचे आएगा और कॉस थीटा ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो इससे जस्ट आपका जो नेक्स्ट स्टेप है वो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, वो क्या होगा, sine square theta, okay, sine theta already यहाँ पर है, ये साइन थीटा आपका ऊपर चला जाएगा, तो ये बन जाएगा आपका साइन स्क्वायर थीटा, ओके। तो नीचे आपका रहेगा, क्या रहेगा बच्चों, कॉस थीटा, ये कॉस थीटा आपका नीचे आ जाएगा, ओके, कॉस थीटा इंटू कितना होगा बच्चों जल्दी से बताइए, ये होगा आपका sine theta minus cos theta, okay, इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं, plus cos square theta upon sine theta, okay, into cos theta minus sine theta, ठीक है। इस तरीके से आप इसको लिख सकते हो। अब बच्चों यहाँ पर आपको एलसीएम लेना है। एलसीएम लेना आप जानते हैं, मैं डायरेक्टली यहाँ पर सॉल्व करके आपको लिख दे रहा हूँ। Okay, sine cube theta minus cos cube theta upon यहाँ पर आपका आ जाएगा sine theta into cos theta, okay, into sine theta minus cos theta, ठीक है। इसको आप सॉल्व कर लेना, यही आएगा। ओके, अब बच्चों जल्दी से आप इसका ले लीजिए स्क्रीनशॉट, क्योंकि मैं इस सबको हटाने वाला हूँ। ओके, इसके बाद का जो स्टेप है उसको हम सॉल्व करेंगे। अब बच्चों आप जानते हैं कि a cube minus b cube क्या होता है, ए माइनस बी, ओके, और into a square plus a b plus b square, okay. और इससे जो पहला स्टेप था उसमें क्या लिखा हुआ था, sine cube theta minus cos cube theta, okay. तो उसको आप यहाँ पर एक्सपेंड कर लोगे, क्या लिखोगे, आप लिखोगे sine theta minus cos theta, okay. अब यहाँ पर a square that mean sine square, sine square theta plus sine theta into cos theta हो जाएगा plus cos square theta, okay. Upon में क्या लिखोगे, जो आपका लिखा हुआ था sine theta into cos theta और sine theta minus cos theta, ठीक है। अब देखिए ये वाला पोर्शन आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, आपके पास क्या बचेगा जल्दी से बताइए बच्चों। देखिए यहाँ पर sine square theta plus cos square theta, ये भी आपका वन हो जाएगा, ओके, ये पोर्शन आपका वन हो जाएगा, तो आपके पास ये बचेगा one plus sine theta into cos theta upon यहाँ पर sine theta into cos theta, ये आपके पास बचेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको और अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। वन अपॉन अगर मैं लिख दूँ sine theta into cos theta plus, तो ये वाला टर्म भी इससे डिवाइड होगा, ठीक है, sine theta cos theta upon sine theta into cos theta, ठीक है। तो देखिए ये पूरा का पूरा टर्म आपका कैंसिल आउट हो गया, आपके पास बचा क्या, one upon sine theta into cos theta, okay. तो आप यहाँ पर लिख देंगे ये टर्म आपका वन हो जाएगा, तो आप क्या लिखेंगे वन प्लस, अब देखिए वन अपॉन साइन को आप लिख सकते हैं, क्या लिखेंगे, sec theta. अब देखिए बच्चों, ये टर्म आपका वन हो गया, तो इसका सिंपल सा मतलब है इसको आप लिखेंगे वन प्लस यहाँ पर देखिए वन अपॉन साइन थीटा और वन अपॉन कॉस थीटा, ठीक है। तो वन अपॉन कॉस थीटा आपका हो जाएगा सेक थीटा और वन अपॉन साइन थीटा आपका हो जाएगा कॉसेक थीटा, ठीक है। और यही आपको प्रूव करना था। देखिए यहाँ पर one plus sec theta into cosec theta and this is the answer for this problem. तो चलिए बच्चों, अब बात करते हैं मैथ्स के सबसे लास्ट टॉपिक की, जिसका नाम है प्रोबेबिलिटी। मोस्टली बच्चों को इस टॉपिक में बहुत ज़्यादा डाउट होता है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि this is the most easiest one. बच्चों यहाँ पर आप देख सकते हो दो क्वेश्चन हैं, पहला वाला ये और दूसरा वाला ये। ये दोनों ही क्वेश्चन आपके पूछे गए थे 2020 में सीबीएसई बोर्ड के अंदर। ओके, सबसे पहले बात कर लेते हैं ऊपर वाले क्वेश्चन की। A die is thrown once, what is the probability of getting a number less than 3? अब बच्चों यहाँ पर बोला गया है कि एक डाई है, ओके, जिससे आप लूडो खेलते हो। जब डाई को फेंका जाता है तो यहाँ पर टोटल आउटकम आते हैं 6, ओके, 1 2 6। 1 आ सकता है, 2 आ सकता है, 3 आ सकता है, 4 आ सकता है, 5 आ सकता है या फिर 6 आ सकता है। तो यहाँ पर टोटल आउटकम आ गया आपका 6। अब क्वेश्चन के अंदर पूछा है what is the probability of getting a number less than 3, यानी कि डाई को उछालने के बाद क्या चांसेस बनते हैं कि वो नंबर 3 से कम होगा। अब देखिए यहाँ पर बोला है लेस देन 3, तो लेस देन 3 का मतलब है या तो 1 आ सकता है या फिर 2 आ सकता है। तो यहाँ पर फेवरेबल आउटकम आपके हो गए या तो 1 या फिर 2, दैट मीन्स 2 नंबर्स। मेरी बात आगे समझ में, यहाँ पर फेवरेबल आउटकम आपके हो गए 2। और जब हम बात करेंगे टोटल आउटकम की तो हम बात करेंगे 1 2 3 4 5 6 टोटल की, तो यानी कि 6 नंबर्स होंगे। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा, आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे 2। This is your favourable outcome, okay. और टोटल कितना होगा, 6। इसका मतलब है आपका आंसर हो गया 1/3। अब बच्चों बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। A letter of English alphabet is chosen at random, what is the probability that the chosen letter is a consonant? तो बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको समझना होगा कि इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है। जैसा कि आप जानते हो इंग्लिश अल्फाबेट के अंदर वोवल्स होते हैं, ओके, कॉन्सोनेंट्स होते हैं। वोवल्स की बात करें तो वोवल्स होते हैं आपके ए ई आई ओ यू, 5 होते हैं, और जो बाकी लेटर्स हैं वो आपके कॉन्सोनेंट कहलाते हैं, ओके। और इन दोनों का टोटल ए टू जेड 26 बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि इंग्लिश अल्फाबेट में एक लेटर को चूज किया गया है, ठीक है, वो कोई सा भी हो सकता है, ए टू जेड आपका कोई भी लेटर हो सकता है। अब आपसे पूछा है what is the probability that the chosen letter is a consonant, यानी कि जो लेटर आपका चूज किया गया है वो कॉन्सोनेंट है। अब बच्चों यहाँ पर कॉन्सोनेंट की बात की गई है और आपको मालूम है टोटल कॉन्सोनेंट होते हैं 21, ओके, टोटल अल्फाबेट में से कॉन्सोनेंट आपके 21 होते हैं, यानी कि जो आपके फेवरेबल आउटकम होंगे वो यहाँ पर रखोगे आप 21 और टोटल आपका हो जाएगा 26। ओके, तो इसका आंसर होगा 21 out of 26 and this is the answer for this problem. तो बच्चों यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि कॉन्सोनेंट के बारे में आपसे पूछा गया था, ओके, और आप जानते हैं कॉन्सोनेंट आपके 21 है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि कोई एक आपको चूज करना है तो आपका आंसर हो जाएगा वन बाई ट्वेंटी सिक्स। नहीं, ये आपको नहीं करना है, आपको लेना है फेवरेबल आउटकम। ओके बच्चों, अगला क्वेश्चन है the probability of selecting a blue marble at random from a jar that contains only blue, black and green marbles is one by five. The probability of selecting a black marble at random from the same jar is one by four. If the jar contains 11 green marbles, find the total number of marbles in the jar. अब बच्चों मेरी बात को ध्यान से समझना, यहाँ पर मैं आपको हिंदी में बता देता हूँ इसका मतलब क्या है। ये आपका जार है और इस जार के अंदर मार्बल्स हैं जिनको हम कंचे भी बोलते हैं, और ये जो कंचे हैं इनका कलर कैसा है, ब्लू है, ब्लैक है और ग्रीन है। ठीक है, इस तरीके से मैंने मार्किंग कर दिया है। अभी आपको समझाने के लिए रैंडमली मैंने यहाँ पर मार्बल्स को ड्रॉ कर दिया है। ठीक है, जो एक्चुअल होंगे वो आपके यहाँ पर निकल के आएंगे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन में आपको क्या-क्या गिवन है। ब्लू मार्बल्स की प्रोबेबिलिटी वन बाई फाइव है, ब्लैक मार्बल्स की प्रोबेबिलिटी वन बाई फोर है और टोटल ग्रीन मार्बल्स आपको 11 गिवन है। ओके, अब यहाँ पर आपको टोटल ग्रीन मार्बल्स तो मालूम है लेकिन उसकी प्रोबेबिलिटी नहीं मालूम, तो उसको हम यहाँ पर लिख लेंगे किस तरीके से, फेवरेबल अपॉन टोटल। ओके, तो फेवरेबल आपके होंगे 11, ठीक है, यही तो आपको गिवन है, और नीचे आपका आ जाएगा टोटल। ठीक है, इसको मैं लिख लूंगा एन से। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से सुनना, ब्लू, ब्लैक और ग्रीन मार्बल्स की जो टोटल प्रोबेबिलिटी होगी वो 1 के बराबर होगी। किसी भी सिस्टम में जो टोटल प्रोबेबिलिटी होती है वो हमेशा 1 के बराबर होती है। तो हमने यहाँ पर ब्लू, ब्लैक और ग्रीन तीनों की प्रोबेबिलिटी को ऐड कर दिया और 1 के बराबर हमने यहाँ पर रख दिया। ठीक है, ब्लू की आपको गिवन है, आप लिखेंगे one by five, okay, plus black की भी आपको गिवन है वन बाई फोर, और यहाँ पर ग्रीन के लिए हमने लिख लिया था फेवरेबल अपॉन टोटल। ओके, तो यहाँ पर हमने लिख लिया इसको पी ऑफ ग्रीन। ओके, तो इसकी जगह मैं ये भी लिख सकता हूँ eleven by N, eleven by N. N क्या है, टोटल नंबर ऑफ मार्बल्स। ठीक है, टोटल मार्बल्स, और यही आपको फाइंड करना है। मेरी बात आ रही समझ में? इज इक्वल टू 1। अब यहां से आप n का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो बच्चों कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए मुझे n का वैल्यू क्या निकल के आ रहा है। जल्दी से इसको सॉल्व कीजिए और मुझे आंसर बताइए। मैं ऑप्शन देता हूं आपको 21, 22, ट्वेंटी थ्री या फिर ट्वेंटी। ठीक है, इन चारों में से आपका एक करेक्ट आंसर है। जल्दी से इसका आंसर कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। Two different dice are tossed together, find the probability. पहला पार्ट है ऑफ गेटिंग अ डबलेट, दूसरे में पूछा गया है of getting a sum ten of the numbers on the two side. तो बच्चों ये क्वेश्चन पूछा गया था 2018 के अंदर। इस क्वेश्चन में बोला गया है two different dice are tossed together, यानी कि दो डाइस को एक साथ उछाला है। तो यहाँ पर जो पॉसिबल आउटकम होंगे कितने होंगे, six into six. Okay, single die में आपके पॉसिबल आउटकम होते हैं छः। तो यानी कि जब हम बात करेंगे डबल की तो यहाँ पर टोटल हो जाएगा आपका थर्टी सिक्स। ठीक है, कॉम्बिनेशन होंगे डिफरेंट डिफरेंट, आपको मालूम है वन कॉमा वन इस तरीके से ये चलेंगे आपके सिक्स कॉमा सिक्स तक। ठीक है, फर्स्ट पार्ट में आपसे पूछा गया है find the probability of getting a doublet. Doublet का मतलब है दोनों ही डाइस को उछालने के बाद सेम नंबर आना। ठीक है, मैंने उछाला डाइस को और दोनों ही डाइस में आपका आ गया फोर कॉमा फोर। ठीक है, इसी को हम कहते हैं डबलेट, यानी सेम नंबर का रिपीट होना दूसरे डाइस में भी। ठीक है, इसी तरीके से फाइव कॉमा फाइव हो सकता है, सिक्स कॉमा सिक्स हो सकता है, वन कॉमा वन हो सकता है, टू कॉमा टू हो सकता है, थ्री कॉमा थ्री हो सकता है, और टोटल आपको मालूम है थर्टी सिक्स। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर डबलेट कितनी बार आया है, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार और छह बार। इससे ज़्यादा बार तो आ नहीं सकता है। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे टोटल नंबर ऑफ डबलेट्स कितने हैं बच्चों, सिक्स हैं। ओके, इसके बाद आप लिख दोगे probability of getting of doublets कितना होगा बच्चों, सिक्स अपॉन थर्टी सिक्स। ठीक है, ये आपका हो गया फेवरेबल और ये आपका टोटल हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर जो आंसर होगा वन बाई सिक्स हो जाएगा। ठीक है, and this is the answer for the first part. Second part में पूछा गया है find the probability of getting a sum ten of the numbers on the two side. अब देखिए यहाँ पर आपको बोला गया है नंबर्स का जो सम होगा वो टेन होना चाहिए। ठीक है, जैसे अब यहाँ पर मैं लिखता हूँ फोर कॉमा फाइव, मैंने दो डाइस को उछाला, एक डाई में आपका आ गया चार, दूसरे में आ गया फाइव। अगर मैं दोनों को ऐड करता हूँ तो आपका सम क्या होना चाहिए, टेन होना चाहिए। अब यहाँ पर देख सकते हैं जो सम है वो नाइन है, तो ये वाला आपका नहीं होगा। ठीक है, तो कौन कौन से होंगे, लेट से पहले वाले डाई में चार आ गया, दूसरे में छः आ गया, तो सम हो गया टेन। ठीक है, इसी तरीके से मान लीजिए इसका उल्टा कर लीजिए, पहले डाई में छः आ गया, दूसरे में चार आ गया, ये भी ठीक है।
ओके, इनका भी सम टेन हो गया। और कौन सा हो सकता है? फाइव कॉमा फाइव, ठीक है, दोनों को ऐड कर लीजिए, टेन आ गया। क्या कुछ और केसेस बन सकते हैं? आप ट्राई कीजिए। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, इनके अलावा, इन तीन के अलावा कोई भी केस नहीं बनेगा, ठीक है। तो ये तीन ही केस हैं आपके। तो बच्चों आप यहाँ पर लिखेंगे the probability of getting a sum, getting a sum ten, ठीक है, कितना होगा? फेवरेबल आपका तीन होगा, पहला ये, दूसरा ये और तीसरा ये, इसके अलावा कोई सा भी नहीं होगा। तो तीन हो गया। टोटल कितना है? टोटल आपको मालूम है थर्टी सिक्स, ठीक है, यानी कि इन थर्टी सिक्स में से ही ये तीन होंगे। ओके, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा one by twelve and this is the answer for this problem. तो बच्चों फाइनली आपका CRASH COURSE कंप्लीट हो चुका है। अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। अगर फिर भी आपको कहीं डाउट है, कुछ भी प्रॉब्लम है, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, जिससे कि मुझे मालूम चल जाएगा कि आपको कहाँ पर डाउट आ रहा है। तो बच्चों फाइनली आपका CRASH COURSE कंप्लीट हो चुका है। अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, जिससे कि मुझे मालूम चल जाए कि आपको कहाँ पर कोई डाउट या फिर प्रॉब्लम आ रहा है। Okay, I will definitely reply and thank you so much for watching this video.